मानसून से पहले ही बिहार में आंधी और बारिश तबाही बनकर आई है। बिहार के 16 जिलों में तूफान और बिजली गिरने से 33 लोगों की मौत हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बिहार में तूफान से हुई मौतों पर दुख जताया है। पीएम ने ट्वीट किया है कि ईश्वर मृतकों के परिवार को दुख सहने की शक्ति दे। राज्य के मौसम विभाग ने शनिवार और रविवार को कुछ हिस्सों में आंधी तूफान के साथ हल्की बारिश होने की संभावना जताई है। राज्य में प्री मानसून गतिविधियां अब सक्रिय हो गई हैं। अलग अलग जगहों पर हुई इन घटनाओं के बाद बिहार सरकार के साथ ही स्थानीय प्रशासन राहत कार्य में जुट गया है। आंधी और बिजली गिरने से सबसे ज्यादा नुकसान भागलपुर में देखने को मिला। भागलपुर में सात, मुजफ्फरपुर में छह, सारण में तीन, लखीसराय में तीन, मुंगेर में दो, समस्तीपुर में दो, जहानाबाद, खगड़िया, नालंदा, पूर्णिया, बांका, बेगूसराय, अररिया, जमुई, कटिहार, दरभंगा में एक एक व्यक्ति की मौत हुई है। बिहार के मुख्यमंत्री कार्यालय ने जानकारी दी है कि आंधी तूफान और बिजली गिरने की घटना से 16 जिलों में 33 लोगों की मौत हुई है। सीएम नीतीश कुमार ने इन मौतों पर अपनी गहरी संवेदना व्यक्त की है और घटना में जान गंवाने वाले लोगों के परिजनों को चार लाख रुपए की आर्थिक सहायता देने की घोषणा की। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने फसल एवं मकान क्षति का आकलन कर परिवारों को सहायता प्रदान करने के निर्देश भी दिए हैं। साथ ही लोगों से अपील की है कि खराब मौसम में लोग पूरी सतर्कता बरतें और घरों में ही रहें। मुख्यमंत्री ने लोगों से अपील की है कि खराब मौसम में सतर्क रहें। साथ ही वज्रपात से बचाव के लिए आपदा प्रबंधन विभाग समय-समय पर सुझाव जारी करता है, इसका अनुपालन करें। खराब मौसम में घर में रहें और सुरक्षित रहें। बिहार के कई जिलों में 19 मई की दोपहर से ही तेज हवाओं और बिजली गिरने के साथ ही भारी बारिश ने तबाही मचाई। इससे कई पेड़ उखड़ गए, सड़कें बाधित हुई और बिजली के खंभे क्षतिग्रस्त हो गए। तेज बारिश और आंधी के चलते बिजली आपूर्ति बाधित रही। बिहार के अतिरिक्त असम और कर्नाटक में बिजली गिरने और बाढ़ की चपेट में आने से करीब सत्तावन लोगों की जान चली गई। असम में हालात सबसे ज्यादा खराब हैं। यहाँ ब्रह्मपुत्र और उसके साथ बहने वाली नदियों में बाढ़ ने इस कदर तबाही मचा दी है कि सात लाख से ज्यादा लोग बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। असम में 500 से ज्यादा लोग रेलवे ट्रैक पर रहने को मजबूर हैं। यहाँ अब तक 15 लोगों की जान गई है, तो वहीं कर्नाटक में भी हालात खराब हैं। कर्नाटक में 9 लोगों की मौत की खबर सामने आई है। बाकी के अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।